जानिए किस वजह से आपकी पूजा पाठ का नहीं मिलता फल, अधूरी रह जाती हैं मनोकामनाएं। लगभग सभी घरों में भगवान की पूजा अर्चना की जाती है। लोग अपने घर में भगवान का एक स्थान जरूर बनवाते हैं, जिसमें सुबह शाम परिवार के सदस्य पूजा करते हैं और अपने घर परिवार की सुख शांति की प्रार्थना करते हैं। परंतु कई बार देखा गया है कि रोजाना पूजा पाठ करने के बावजूद भी व्यक्ति की मनोकामनाएं अधूरी रह जाती हैं, उसको अपनी पूजा का फल नहीं मिल पाता है। व्यक्ति के जीवन में परेशानियां पीछा छोड़ने का नाम नहीं लेती हैं। कभी आप लोगों ने इस बात पर गौर किया है कि ऐसा क्यों होता है? दरअसल पूजा पाठ के दौरान व्यक्ति को बहुत सी बातों का ध्यान रखना जरूरी होता है। यही छोटी-छोटी बातें आपके जीवन में परेशानियों का कारण बनती हैं, जिसकी वजह से पूजा पाठ करने के बावजूद भी आपको इसका परिणाम नहीं मिल पाता है। शास्त्रों में ऐसे बहुत से उपाय बताए गए हैं जिससे आप अपनी पूजा का फल प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप इन बातों पर ध्यान देंगे तो आप जिस मनोकामना के लिए पूजा पाठ कर रहे हैं उसका फल आपको अवश्य प्राप्त होगा। आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से पूजा घर से जुड़े कुछ vastu दोष के बारे में जानकारी देने वाले हैं, जिन बातों पर ध्यान देकर आप अपनी मनोकामनाएं पूरी कर सकते हैं। आइए जानते हैं किस वजह से मनोकामनाएं रह जाती हैं अधूरी। नंबर एक, सबसे पहले आपको vastu shastra के अनुसार इस बात का ध्यान रखना होगा कि आप अपने घर का मंदिर घर के उत्तर पूर्व और उत्तर पूर्व के कोने में ही बनवाएं। भूल कर भी आप घर के मंदिर को किचन में ना बनाएं। अगर आप ऐसा करेंगे तो इससे आपकी पूजा स्वीकार नहीं हो पाती है, जिसकी वजह से आपको परेशानियां उत्पन्न होती हैं। नंबर दो, घर के मंदिर में आपको इस बात का विशेष ध्यान देना होगा कि अगर आप अपने घर के मंदिर में भगवान गणेश और माता लक्ष्मी जी या देवी सरस्वती की मूर्ति रखते हैं तो वह खड़ी स्थिति में नहीं होनी चाहिए। नंबर तीन, vastu shastra में इस बात का उल्लेख किया गया है कि आप जिस स्थान पर अपने घर का मंदिर बनाते हैं उसके आसपास बाथरूम नहीं होना चाहिए। अगर आप ऐसे स्थान पर घर का मंदिर बनवाते हैं तो इसकी वजह से घर परिवार में वाद विवाद उत्पन्न होता है और ना ही आप मंदिर को सीढ़ियों के नीचे बनवाएं, यह अशुभ माना गया है। नंबर चार, आप अपने घर के मंदिर में बिना प्रयोग की चीज़ें ना रखें और अपने मंदिर को हमेशा साफ सुथरा रखिए। अगर आप अपने मंदिर को साफ रखेंगे तो इससे आपके घर में माता लक्ष्मी जी प्रवेश करेंगी, जिससे आपके जीवन में धन से जुड़ी कोई भी परेशानी नहीं होगी। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।